जय शिव शंभू, भगवान शिव की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे। Astro Karma में आपका स्वागत है और हम आपको बता रहे हैं कन्या राशि का राशिफल अगस्त 2020 के लिए। दोस्तों, कन्या राशि के जो जातक होते हैं, जो कन्या राशि का व्यक्ति होता है, वो बहुत ही मिलनसार और दिल का सच्चा होता है। तो कन्या राशि का 2020 में, अगस्त 2020 में क्या होने वाला है, आइए जानते हैं। दोस्तों, धन लाभ का योग बन रहा है, आपका रुका हुआ पैसा आपको मिल सकता है और जो है, जो बिजनेस अभी तक स्लो डाउन की तरफ जा रहा था, जो बिजनेस आपका जो है कम हो रहा था, वो बिजनेस अब उठने लगेगा धीमे धीमे अगस्त में और वो तेज़ी पकड़ेगा और धन लाभ का योग बन रहा है और आपकी आर्थिक प्रगति होना बिल्कुल तय है अगस्त के अंदर में। तो अगस्त में काफ़ी सारे आपको शुभ समाचार मिलेंगे। थोड़ा सा सेहत का ध्यान रखिएगा, मतलब ऐसा कोई सेहत के लिए निगेटिव नहीं है, बट थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आपको अच्छा जो है धन लाभ का योग बन रहा है। दूसरा जो है, धन लाभ के साथ साथ आपको जो विशेष तौर पर ध्यान रखने की आवश्यकता है वो ये है कि आपका खर्च भी साथ में बढ़ रहा है। जब धन आता है दोस्तों तो खर्च भी बढ़ता है। हो ये रहा है कि आपका खर्च जो है लग्जरी पे ज़्यादा बढ़ने वाला है अगस्त में। धन का तो बढ़िया योग है, धन आएगा, आर्थिक प्रगति भी होगी, लेकिन लग्जरी पे ज़्यादा खर्च होने की उम्मीद है, इसलिए थोड़ा सा कंट्रोल करें, लग्जरी पे थोड़ा कम धन खर्च करें, क्योंकि आगे आपको धन की आवश्यकता पड़ने वाली है इस साल के एंड में जाते जाते। इस महीने में यानी कि अगस्त में कुछ रिश्तेदार, आपके रिलेटिव्स, दोस्त वो घर आते जाते रहेंगे। कुछ सरप्राइज विजिट भी होंगी, कुछ आपके रिलेटिव्स या आपके दोस्त सरप्राइज विजिट कर सकते हैं और वो सरप्राइज विजिट से आपको अच्छा लगेगा, लोगों से मिल कर के आपको अच्छा लगेगा, परिजनों से मिल के भी आपको अच्छा लगेगा। आप अगर आप शादीशुदा हैं, आपके बच्चे हैं, तो अपने अपने क्षेत्र में अच्छा काम करेंगे। अगर वो पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छे से पढ़ाई करेंगे, उनसे भी, उनकी तरफ से भी अगस्त में आपको सेटिस्फेक्शन आने वाला है। हालांकि आपको दिमागी रूप से थोड़ा सा मेंटल स्ट्रेस तो ज़रूर होगा, ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ आपको जो आपकी तरक्की के रास्ते जो खुल रहे हैं और तरक्की वापस से ऊंचाइयों की तरफ जाती हुई अगस्त में नज़र आ रही है, तो थोड़ा स्ट्रेस तो चलेगा, तो थोड़ा सा मेंटल स्ट्रेस रहेगा आपको, लेकिन आपके तरक्की के रास्ते जो है और चौड़े हो रहे हैं और खुल रहे हैं, तो उनको ध्यान से देखिएगा, उन रास्तों पर आगे बढ़िएगा तो आपकी तरक्की जो है वो तेज़ी से होती चली जाएगी। यात्रा का योग भी बन रहा है, लेकिन वो यात्रा कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ी बहुत यात्रा आप जो है ज़रूर करेंगे, लेकिन वो सारी यात्राएं मैक्सिमम आपकी प्रॉफिटेबल रहेंगी। तो जो है यात्राएं होंगी बट वो प्रॉफिटेबल रहेंगी, प्रॉफिटेबल रहेंगी। कन्या राशि वाले यात्रा करते वक्त जब भी यात्रा के लिए घर से निकलेंगे तो शिव जी को ज़रूर याद करें, ठीक है, और तब अपनी यात्रा स्टार्ट करें। यात्रा उनकी बेहतर होगी और रिजल्ट भी बहुत अच्छे आएंगे, ठीक है। और जो है, जो लव लाइफ है आपकी, वो इस बार जो है अगस्त में बड़ी अच्छी होने वाली है। तो आप जो है अपनी लव लाइफ को पूरी तरह एंजॉय करेंगे, चाहे तो आप विवाहित हैं या अविवाहित हैं, आपका प्यार आपको सरप्राइज देगा, आपको अच्छा लगेगा, आपका जीवन साथी जो है वह आपका पूरी तरीके से सहयोग करेगा, साथ देगा और आपकी जो लव लाइफ होगी वो बहुत अच्छी होगी। और इसी के साथ जो है एक चीज़ और ध्यान रखनी है, जो छोटी मोटी समस्याएं आती हैं उनको दूर करने के लिए आपको उपाय भी ज़रूर करना है। और उपाय हम लोग बड़ा सिंपल बताते हैं, आपको कहीं नहीं जाना है, आपको सिर्फ भगवान शिव के टेम्पल जाना है। भगवान शिव जो हैं वो सबसे ऊंचे देवता हैं, सबसे बड़े देवता हैं, देवों के देव हैं, आदि देव हैं, यानी कि वो उतने पुराने देव हैं जितना कोई पुराना देव नहीं है। और भगवान शिव का एक बहुत ही अच्छी चीज़ ये है कि वो आपसे कुछ नहीं मांगते। तो भगवान शिव के टेम्पल में जब आप जाएंगे, प्रार्थना करने के लिए जाएंगे, तो रुपया पैसा भगवान शिव पे नहीं चढ़ाएंगे, ठीक है, समझिएगा, एक रुपया भी भगवान शिव को नहीं चढ़ाएंगे। भगवान शिव को रुपये पैसे से कोई मतलब नहीं है और उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। घंटा भी जोर से नहीं बजाएंगे, बजाएंगे तो हल्का सा बजाएंगे, ना बजाएं तो अच्छा है। भगवान शिव हमेशा जो है अपने ध्यान में रहते हैं, तो उनको ध्यान से नहीं जगाना है, लेकिन ध्यान में रहते हुए सूक्ष्म से सूक्ष्म जो है तरंग भी समझ लेते हैं। इसलिए जब भी भगवान शिव के मंदिर में जाएं, आपको अगर चढ़ावा कर डालना है तो आप दान पेटी में डाल दें। उसके अलावा भगवान शिव के लिए क्या लेके जाएंगे, तो भगवान शिव के लिए हमेशा प्राकृतिक चीज़ें जाती हैं। जैसे आपका पता होगा भगवान शिव को बेलपत्र, धतूरा, ठीक है, बेर, दूध, ये सब चीज़ें पसंद है। तो आप इनमें से फूल जो नए बिल्कुल एकदम ताज़े ताज़े फूल जो होते हैं, पुष्प होते हैं, तो आपको इनमें से जो भी मिल जाए, अगर आप दुकान पे जाएं खरीदने के लिए मंदिर के बाहर की, अगर वहाँ शुद्ध ना मिले तो ना लें। इससे तो बेहतर ये है कि दो फूल आप तोड़ के ले जाएं और जा कर के शिवलिंग पे चढ़ाएं, हाथ जोड़ के भी प्रार्थना करें और अपनी बात अपने मन में दोहराएं, तो भगवान शिव आपकी ज़रूर सुनेंगे और आपके सारे बिगड़े काम जो अभी तक नहीं बन रहे थे या अड़चने आ रही थी वो पूरी तरीके से दूर हो जाएंगी अड़चने, और आपके काम परफेक्ट तरीके से बनने लग जाएंगे। ये भगवान शिव का चमत्कार है और ये हमारा आजमाया हुआ जो है तरीका है। दोस्तों, हम जो है ज़्यादातर जो है बिल्कुल प्रैक्टिकल आपको एस्ट्रोलॉजी बताते हैं, प्रैक्टिकल जो है राशिफल बताते हैं। तो आप अगर और चाहते हैं कि फ्यूचर में आप हमें देखें, हमसे मिलें, तो हमें सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद।